दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे CLASS 9TH की प्रोज, इंग्लिश प्रोज का six chapter THERULESOFTHEROAD की SUMMARY। और आज हम पूरी, जो पूरा जो चैप्टर है उसकी SUMMARY अपने शब्दों में एक बार इसका हिंदी में हम रिवाइज करेंगे और उसके बाद जो इससे आगे आने वाली वीडियो है उसमें इसके लॉन्ग क्वेश्चंस या जो भी इसके important क्वेश्चंस हैं उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं THERULESOFTHEROAD अर्थात सड़क के नियम। तो दोस्तों, एक बहुत जानकारी से भरा चैप्टर है ये चैप्टर, और यदि हम इस चैप्टर में दिए गए जो भी हमें ज्ञानवर्धक रूल्स हैं, नियम हैं सड़क से संबंधित, यदि हम उनका ज्ञान प्राप्त कर लें तो निश्चित तौर पे कभी भी जब भी हम सड़क का प्रयोग करेंगे, चाहे वो हम पैदल चलने पर प्रयोग करें, चाहे साइकिल सवार या बाइक सवार या फिर जो बड़े वाहन हैं उनका यदि हम प्रयोग करें तो कभी भी जीवन में दुर्घटनाएँ नहीं होंगी। तो इसलिए सड़क का प्रयोग करने से पहले हमें सभी नियमों का जानना अति आवश्यक है, क्योंकि जिंदगी बहुत कीमती है और उस जिंदगी को बनाए रखने के लिए नियम को फॉलो हमें करना ही चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। तो ये जो चैप्टर है दोस्तों, इसमें एक व्यक्ति के बारे में कहा गया है जो कि ये सोचता था कि वो जो चाहे वो कुछ भी करे, उसे सब काम करने का अधिकार है। और ऐसा ही वो एक बार उसने कार्य किया कि वो जब वो सड़क पर जा रहा था तो अपनी छड़ी को इधर उधर चारों ओर घुमा रहा था और अपने आप को बहुत अधिक महत्वपूर्ण दिखाने का प्रयास कर रहा था। तो जिस सड़क पर वो जा रहा था वहां भीड़ भाड़ काफी थी। तो जब वो टहल रहा था तभी एक जो पीछे से आदमी आ रहा था उसने इस पर आपत्ति की, उसने उसको टोक दिया और उस पीछे से आने वाले व्यक्ति ने कहा कि आपको इस प्रकार से छड़ी नहीं घुमानी चाहिए। तब उस पहले वाले व्यक्ति ने जो छड़ी घुमा रहा था उसने इस बात पर बहस की कि मैं जो चाहूं वो करूं, मैं अपने कार्य के लिए स्वतंत्र हूं। लेकिन तब दूसरे व्यक्ति ने यह कहा कि हाँ, वास्तव में आप स्वतंत्र हो, लेकिन आपको यह पता होना चाहिए कि जहां से मेरी नाक प्रारंभ होती है वहां पर आपकी जो आजादी है वो समाप्त हो जाती है। तो ये जो कहानी है, इस कहानी से हमें ये जो हमने पैरा के बारे में हमने जानकारी ली स्टार्टिंग में, तो उससे हमें ये पता चलता है कि हम अपने अधिकारों का और स्वतंत्रताओं का प्रयोग तो करें, लेकिन तब तक करें जब तक कि वो दूसरों के अधिकारों में या दूसरे की आजादी में वो बाधा ना डाले, उसमें हस्तक्षेप ना करे। लेकिन वास्तव में यदि अगर हम देखें तो ऐसे बहुत कम लोग होते हैं जो इस तरीके का बहस करेंगे कि मुझे जो मैं चाहूं वो करूं और मुझे सब कुछ करने का अधिकार है। ऐसे व्यक्ति कम ही होते हैं और ऐसे लोग जो होते हैं वो निंदा का पात्र होते हैं।
और यदि जहाँ तक दूसरे की आज़ादी में बाधा डालने का सवाल है, वो हम जानबूझ के तो करते नहीं है। कभी कभी ऐसा भी होता है कि अनजाने में भी हम यह काम कर जाते हैं। और ऐसा केवल तभी होता है जब हम कोई कार्य करें और सोचे ना, सोचे बिना सोचे विचारे यदि हम कोई कार्य करते हैं तभी ऐसा होता है। और उन नियमों का हम पालन ना करें जिनका हमें पालन करना चाहिए। तो इस बारे में हमें अब आगे थोड़ा सा इस बारे में भी निगाह डाल लेते हैं कि जब हम बिना किसी के बारे में सोचे विचारे बिना काम करते हैं तो मान लीजिए जैसे कोई भीड़ भाड़ वाली सड़क है और वहाँ पर किसी की शादी हो रही है और शादी जब होती है अचानक ही जो है एक सुबह घर के बाहर एक लाउड स्पीकर जो है रख दिया जाता है और तेज आवाज में वो उस पर संगीत प्रसारित होने लगता है, गीत बजने लगते हैं। और चूँकि ये जो शादी का प्रोग्राम है ये कई दिन तक चलता है, तो दो या तीन दिन तक वो मान लीजिए बंद नहीं होता है। तब जो आसपास के जो लोग होते हैं वो शांति से सो नहीं पाते हैं और जो परीक्षाओं का यदि समय है तो जो छात्र परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं वो भी परीक्षा की तैयारी नहीं कर पाते हैं, वो ठीक से पढ़ नहीं पाते हैं और मजबूरन उन्हें उस संगीत को सुनना पड़ता है। और जबकि देखा जाए तो जिस घर में विवाह हो रहा है वो उनका उद्देश्य नहीं होता कि वो आस पड़ोसियों को कोई नुकसान पहुंचाएँ या हानि पहुंचाएँ, लेकिन वो महसूस नहीं कर पाते इस बारे में कि जो वो कार्य कर रहे हैं वो जो है बिना दूसरे के दूसरे की सुविधा के बारे में सोचे विचारे बिना वो कार्य कर रहे हैं, इस बारे में वो समझ नहीं पाते हैं। और यदि कोई आपत्ति करता भी है तो भी वे उसकी चिंता नहीं करते। लेकिन यदि वास्तव में देखा जाए तो घर के बाहर लाउड स्पीकर की आवश्यकता नहीं होती है, क्योंकि यदि अगर हमें संगीत सुनवाना ही है किसी अपने जो हमारे प्रोग्राम में आए हुए लोग हैं तो उनको हम संगीत धीमी आवाज में भी सुन सुनवा सकते हैं और घर के अंदर लाउड स्पीकर रख करके भी या घर के अंदर धीमी आवाज में गीत बजा करके भी सुनवा सकते हैं। और अगर वैसे उसकी कोई विशेष आवश्यकता भी नहीं होती है। और इसी प्रकार से यदि हम और भी उदाहरण देखें, कोई और एग्जाम्पल देखें, तो जैसे हम लोग रेलगाड़ियों में यात्रा करते हैं तो उस समय पर जो दूसरे लोग हैं आ, वो कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग सोने का प्रयास कर रहे होते हैं। अचानक दो व्यक्तियों में जो सोना नहीं चाहते हैं या उन्हें नींद नहीं आती है तो वो आपस में राजनीति के ऊपर कोई बहस उत्पन्न हो जाती है, वो रुचि रुचि लेने लगते हैं राजनीति में। और जो उनकी विदेश नीति है उस पर जोर की आवाज में उनमें बहस होती है और वो घंटों तक बहस करते हैं और कुछ लोग और उनके जो साथ में होते हैं वो भी शामिल हो जाते हैं। लेकिन उन्हीं में से कुछ यात्री ऐसे भी होते हैं जो उस विदेश नीति में इतना रुचि नहीं लेते हैं जितना कि उस समय पर वो अपने आराम में रुचि लेते हैं। लेकिन मजबूरन उन्हें उस बहस को सुनना पड़ता है और वो उन्हें जागना पड़ता है, वो आराम से सो भी नहीं पाते हैं।
लेकिन यदि वास्तव में देखा जाए तो प्रत्येक व्यक्ति इस प्रकार का व्यवहार नहीं करता है। लेकिन अधिकांश जो ये जो इस प्रकार के उदाहरण हमारे सामने आते हैं, इनमें से कभी-कभी कुछ ऐसे भी उदाहरण आते हैं जिनको देखने में हमें आनंद मिलता है। जैसे जब कोई युवक एक वृद्ध को अपनी सीट ऑफर करता है या ऐसी स्त्री को अपनी सीट देने के लिए तैयार हो जाता है बस में या ट्रेन में जिसकी गोदी में कोई बच्चा है, तो ऐसी जो घटनाएँ होती हैं उसे देखकर हमें प्रसन्नता होती है। और यदि कोई मान लीजिए ट्रेन में या बस में कोई व्यक्ति बैठा हुआ है और उसे धूम्रपान करना है तो वो अपने पड़ोसी से पूछता है कि क्या मैं सिगरेट पी सकता हूँ, तो इसका अर्थ यह है कि वो दूसरे जो व्यक्ति है जो उसके पड़ोस में बैठा हुआ है उसकी वो सुविधा का ध्यान रख रहा है। और इसी प्रकार के और भी उदाहरण हमारे सामने आते हैं, जैसे रात्रि के समय जब विपरीत दिशाओं से दो चालक आते हैं, अपनी जो वाहन चालक हैं, और वो अपने अपने वाहन की जो प्रकाश है उसको धीमा कर देते हैं, तो इस प्रकार से वो एक दूसरे के सहायक बन जाते हैं, क्योंकि धीमे करने से ये पता चल जाता है कि सामने से कौन सा वाहन किस प्रकार से आ रहा है आ रहा है और उससे कैसे बचना है। तो इस प्रकार के सभी कार्यों में हमें अपनी थोड़ी सी स्वतंत्रता और सुविधा त्यागनी होती है, जिससे जिससे कि जो दूसरे लोग हैं वो अपनी स्वतंत्रता का और सुविधा का प्रयोग कर सकें और जीवन सबके लिए सुखी बने। अब यदि ये देखा जाए कि हमें किस बात में ध्यान रखना चाहिए, किस प्रकार का व्यवहार करना चाहिए, किस प्रकार का व्यवहार नहीं करना चाहिए, लेकिन वास्तव में इस प्रकार ऐसे कोई नियम नहीं होते हैं जो हमें ये सिखाएँ। लेकिन फिर भी यदि देखें तो कुछ ऐसे नियम हैं जिनको हमें पालन करना चाहिए। जैसे उदाहरण पर उदाहरण के लिए सड़क पर यदि हम चल रहे हैं तो उसके नियम हैं, और इन नियमों का उद्देश्य जो होता है सबको सुरक्षित बनाना होता है। हमारे जो नगर हैं, हमारे कस्बे हैं, उनकी सड़कें बहुत अधिक आजकल व्यस्त होती जा रही हैं, उन पर बहुत अधिक भीड़ बढ़ रही है। दिन में अधिकांश समय अर्थात लगभग पूरे दिन भर कुछ धीमी गाड़ियाँ उन पर चलती रहती हैं, कुछ तेज गाड़ियाँ चलती रहती हैं और दिन भर भरी रहती हैं। और यदि ऐसी सड़कों पर लोग यातायात के नियमों का पालन ना करें तो निश्चित रूप से देर सबेर दुर्घटनाएँ जो हैं वो अवश्य ही होंगी। और जो पैदल चलने वाले हैं और मोटर गाड़ियाँ हैं, इनके लिए सबके लिए अलग अलग नियम बनाए गए हैं। जो सड़क के सड़क का प्रयोग करने वाले हैं, जो प्रत्येक व्यक्ति है, वो इन सब नियमों को जानना चाहिए, चाहे वो किसी प्रकार का भी यूजर हो, चाहे पैदल चलने वाला हो, चाहे वाहन चलाने वाला हो, उन सबको इन नियमों को अवश्य ही जानना चाहिए। तो पैदल चलने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण नियम होता है कि उनको फुटपाथ पर ही चलना चाहिए। जो पगडंडी होती है सड़क के किनारे, वहीं पर उनको चलना चाहिए।
और मध्य भाग जो है सड़क का, उसको मोटरसाइकिलों के लिए या मोटर गाड़ियाँ हैं, जो बड़ी गाड़ियाँ हैं, उनके लिए छोड़ देना चाहिए। और कई कुछ जगह ऐसी भी होती हैं सड़क पर जहाँ पगडंडी नहीं होती है, वहाँ पैदल चलने वालों को सड़क के बिल्कुल किनारे होकर के या सड़क से उतर करके चलना चाहिए। और यदि इन नियमों को पैदल चलने वाले नहीं मानेंगे तो निश्चित रूप से वो अपने लिए भी खतरा बनेंगे और दूसरों के लिए भी खतरा बनेंगे। और क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो मोटर वाहन चालक होता है वो किसी पैदल चलाना, जो पैदल जा रहे हैं यात्री, उनको बचाने के चक्कर में वो दूसरे जो चालक हैं या दूसरी गाड़ियाँ हैं या दूसरे पैदल चलने वाले हैं, उनकी तरफ अचानक मोड़ सकता है और दुर्घटना हो सकती है। तो इससे उसका नियंत्रण भी खो जाता है, पगडंडी पर वो अपने वाहन को ले जाता है और उससे बहुत अधिक जान माल का नुकसान होता है। और जहाँ तक मोटर गाड़ियों का सवाल है, उन्हें हमेशा अपने बाईं ओर ही चलना चाहिए और सड़क के दाएँ का जो आधा भाग है वो सामने से आने वाली जो दूसरी दिशा से मोटर गाड़ियाँ आ रही हैं उनके लिए छोड़ देना चाहिए। भारत के सभी भागों में, पूरे भारत में यातायात का यह नियम सर्वत्र है। लेकिन पश्चिम के देशों में मोटर गाड़ियों को बाईं ओर नहीं चलाते हैं, बल्कि वो दाईं ओर चलाते हैं। अब इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि चाहे दाईं ओर चलाएँ हम अपना वाहन या बाईं ओर चलाएँ, अर्थात पैदल दाईं ओर चलें या बाईं ओर चलें, इससे कोई अंतर नहीं पड़ता। बस निश्चित रूप से हमें यह बात जाननी होती है कि हमें सबको जो नियम है, चाहे वो दाएँ के नियम हो चाहे बाएँ के नियम हो, उन सब नियमों को मानना चाहिए और कानून का पालन भी करना चाहिए। जो साइकिल सवार होते हैं उन्हें सबको, प्रत्येक को सड़क के किनारे पर चलना चाहिए और जो दूसरी सवारी हैं या जो पैदल चलने वाले हैं उनके रास्ते में नहीं आना चाहिए। लेकिन कई बार हम ऐसे भी देखते हैं, दो या दो से अधिक जो साइकिल सवार होते हैं वो एक के बराबर में एक होकर के चलते हैं, लेकिन यातायात का जो नियम है इस बात की अनुमति नहीं देता है। कुछ सड़क पर जगह ऐसी भी होती है जहाँ पर भीड़ होती है और यदि इस प्रकार से साइकिल सवार चलेंगे तो वहाँ यातायात में बाधा भी पड़ेगी और दुर्घटनाएँ भी होंगी। और जो आगे मोटर गाड़ी से निकलने का नियम जो है वो भी इसके अनुसार इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो भी लगभग इतना ही महत्वपूर्ण है। जब जैसे ओवरटेक करती हैं एक बाइक या एक सवारी दूसरी सवारी को ओवरटेक करती है या उससे आगे निकलती है तो उसका भी महत्वपूर्ण इतना ही, उसका नियम भी इतना ही महत्वपूर्ण है। अब यदि कोई मोटर गाड़ी दूसरी मोटर गाड़ी से आगे निकलना चाह रही है तो उसे केवल आगे जाने वाली गाड़ी से दाईं ओर से ही निकलना चाहिए, क्योंकि आगे वाली गाड़ी वो भी अपने बाईं ओर को रहने का प्रयास करेगी और यदि पीछे वाली गाड़ी उसके बाईं ओर से निकलेगी तो निश्चित रूप से उसके रास्ते में आ जाएगी और दुर्घटना हो जाएगी। इसलिए जो है उसे दाईं ओर से पीछे से आने वाली गाड़ी को आगे वाली गाड़ी के दाईं ओर से ही उसे ओवरटेक करना चाहिए।
और जहाँ सड़क एक दूसरे को पार करती हैं, जहाँ क्रॉस करती हैं, वहाँ के जिसको कि हम राउंड अबाउट कहते हैं, वहाँ पर एक राउंड अबाउट होता है, सड़क जहाँ क्रॉस करती हैं तो वहाँ के अधिकार के बारे में भी नियम है। ऐसे स्थान पर आमतौर पर एक राउंड अबाउट या अर्थात गोल चक्कर होता है। जो मोटर गाड़ी दाईं ओर से आ रही है, उन्हें बाईं ओर से आने वाली मोटर गाड़ी से पहले मार्ग पाने का अधिकार होता है। अर्थात जो दाईं ओर वाली गाड़ी है उन्हें पहले अधिकार है, बाईं वाली, बाईं ओर से आने वाली गाड़ियों से पहले मार्ग पाने का उन्हें अधिकार होता है। प्रत्येक जो वाहन चालक है यदि इस नियम का पालन करे तो गोल चक्कर का जो यातायात है बहुत आसान हो जाएगा और दुर्घटनाओं से बचा जा सकेगा। अब जो मोटर गाड़ी है उनके चालक हैं उनको कभी भी सही संकेत देने में नहीं चूकना चाहिए, हमेशा उन्हें सही संकेत देना चाहिए, क्योंकि यदि वो ऐसा नहीं करेंगे तो दुर्घटनाएँ होने का खतरा बना रहेगा। अब दाईं या बाईं ओर मुड़ने के लिए, रफ्तार को धीमा करने के लिए या रुकने के लिए, दूसरी मोटर गाड़ी जो है उनको अपनी मोटर गाड़ी से आगे जाने देने के लिए, इन सब के अलग-अलग संकेत होते हैं। अब जो साइकिल चालक हैं वो अक्सर संकेत देने के बारे में वो लापरवाह हो जाते हैं, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि ये जो संकेत हैं वो केवल मोटर गाड़ियों के लिए हैं, मोटर गाड़ी हैं उनके लिए ये नियम बने हैं और हमारे लिए ये नियम नहीं है, ऐसा वो सोचते हैं। लेकिन जो सड़क का प्रयोग करने वाले हैं वो चाहे साइकिल सवार हों या मोटर चालक सवार हों, वो सबके लिए जो नियम समान है और उनको ठीक-ठीक संकेत देने चाहिए ताकि सड़क पर दूसरे को चेतावनी मिल सके। और पैदल चलने वाले जो हैं उन्हें भी इन संकेत, संकेतों का ज्ञान होना चाहिए ताकि उन्हें भी ये पता चल सके, वो भी जान सकें कि मोटर गाड़ी किस ओर को जाने वाली है। अब सबसे अधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि जो ऐसी सड़क जहां जो सबके प्रयोग करने के लिए है, उसमें प्रत्येक, प्रत्येक व्यक्ति को जो यातायात पर एक तैनात पुलिसकर्मी होता है उसके निर्देशों का पालन अवश्य करना चाहिए। यदि देखा जाए तो यह नियम सबसे अधिक महत्वपूर्ण नियम है, क्योंकि वही एक व्यक्ति ऐसा होता है जो यातायात को सुचारू रूप से जारी रखता है। थोड़ी देर के लिए हम यदि इस बात की कल्पना करें कि पुलिसकर्मी ड्यूटी पर ना हो तो पैदल चलने वाले और तेज दौड़ने वाली मोटर गाड़ियां वाली मोटर गाड़ियां जो हैं वो भीड़ से भरी हुई सड़क पर क्या होगा यदि ये सब एक ही साथ उस सड़क पर चलें तो क्या होगा। और यदि इस बारे में हम शीघ्र ही इसका थोड़ा सा चिंतन करें तो हम ये अनुभव करेंगे कि पुलिसकर्मी का कार्य अत्यधिक महत्वपूर्ण है और तब हम उसकी बात का पालन करेंगे, उसकी आज्ञा का पालन करेंगे और उससे कभी भी अप्रसन्न नहीं होंगे। चाहे हम यही क्यों ना सोचें कि वह गलत है और हम सही हैं, चाहे हम यही क्यों ना सोचें, फिर भी हम उससे नाराज नहीं होंगे। तो दोस्तों, यह थी SUMMARY THERULESOFTHEROAD, एक बहुत ज्ञानवर्धक चैप्टर है और इससे नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, उनके बारे में हम अध्ययन करेंगे, उनको याद करने का प्रयास करेंगे। जैसा कि हम पहले भी जान चुके हैं कि जितना जहां तक हो सके हमें किसी भी चैप्टर की SUMMARY को ध्यानपूर्वक पढ़ना होता है। दो, तीन, चार बार इसको आप सुने। जब आप इसको सुनेंगे तो निश्चित रूप से आपको SUMMARY कंठस्थ हो जाएगी, याद हो जाएगी। फिर इस चैप्टर का कोई भी क्वेश्चन होगा उसके लिए आप बना करके ट्रांसलेट करके आप उसको लिख सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। इस चैप्टर के जो महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, लॉन्ग क्वेश्चंस हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनको ले उनके साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।